स्टूडेंट, आज हम बताने वाले हैं आपको क्लास टेंथ, क्लास ट्वेल्थ या ऑल एग्जामिनेशन जहां पर साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहां पर आता है प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन। इसके बारे में मैं वीडियो हर साल बनाता हूं, आपको पता है नहीं होगा क्योंकि आप आज नए हैं और आप अभी टेंथ में या ट्वेल्थ में पहुंचे हुए हैं, इसलिए आप हमारे चैनल पर पहुंचे, हमारे वीडियोज पर पहुंचे। तो यहाँ पर हम परावर्तन और अपवर्तन इस तरीके से समझाएंगे कि आज आपको याद नहीं करना पड़ेगा, आज आपको याद नहीं करना पड़ेगा। अगर आपके माइंड में ये डेरिवेटिव सॉरी इसका डेफिनेशन नहीं आपके बैठता है, इसका रूल्स जो होते हैं वो नहीं बैठता है, इसका किरण आरेख जो बनता है वो नहीं बैठता है, सारी चीज़ें हम यहाँ पर एकदम दिमाग में बैठा के आपको छोड़ेंगे, ये पक्का मान के चलिएगा। मैं भी कुछ यहाँ पर लिखूंगा नहीं ज़्यादातर, मैं केवल आपको किरण आरेख समझाऊंगा और आप खुद एग्जाम में अपना परिभाषा, रूल, सारी चीज़ें यहाँ पर दे देंगे, पक्का दे देंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। लेकिन वीडियो को पूरा देखिएगा। यहाँ पर मैं स्लाइड द्वारा पूरे सारी चीज़ें मैं समझाता हूँ, तो यहाँ पर वो बोर्ड पर भी समझाता हूँ, दोनों टाइप से समझाता हूँ, जैसा भी अच्छा लगे हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। प्रकाश का परावर्तन आप समझ सकते हैं, परावर्तन और अपवर्तन दो चीज़ों से हम यहाँ पर चलते हैं, बात समझते हैं। जैसे देखिए आपका एक यहाँ पर हो गया, एक यहाँ पर है, लाइनिंग में करता हूँ और यहाँ पर भी एक लाइनिंग करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर भी एक लाइनिंग करता हूँ, ओके, बात समझ गए। एक लाइनिंग यहाँ पर भी करता हूँ। ये लाइन हमारा एक हो जाती है सतह, क्या हो जाता है सतह, मतलब पृष्ठ, मतलब तल। यहाँ पर ये अगर परावर्तन में है तो हमारा कोई ना कोई ये पृष्ठ होगा, क्या होगा, पृष्ठ होगा, बात समझे। यहाँ पर इसको हम एक पृष्ठ बोलेंगे, क्या बोलेंगे, ये हो गया हमारा पृष्ठ। अब इस पृष्ठ से हमारा कोई ना कोई प्रकाश का किरण जो आएगा, प्रकाश की किरण जो आएगी यहाँ पर इस पर टकराएगी, और टकराएगी कब, जब टकराती है वो वो हमारा जो पृष्ठ हो वो पारदर्शी नहीं होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा, क्या नहीं होना चाहिए, ये पारदर्शी नहीं होना। पारदर्शी मतलब ये इधर से, तो समझ गए, ये जो पृष्ठ होगा वो पारदर्शी नहीं होगा, ठीक है, मतलब कि उस पर हमारा क्या होगा, वो अपारदर्शी होगा। अगर हम शीशे की बात करें तो उस पर हमारा पॉलिश होगा, अगर किसी हम अदर चीज़ की बात करें तो उससे हम एक तरफ से दूसरी तरफ ना देख पाएँ, कुछ ऐसे ही पृष्ठ हो। तो इस पृष्ठ पर एक बात आप ये दिमाग में बैठाइए कि कोई भी चिकनी पृष्ठ हो, आपका कोई पृष्ठ है, कोई सतह है, कोई तल है, और जितना चिकना होगा आप उस पर उतना ही फिसलेंगे। कोई भी चीज़ हो उस पर उतना ही फिसलन होती है, जितनी चिकनाहट होगी उतना उस पर फिसलन होगी। तो ये दिमाग में बैठा के रखना कि यहाँ पर हमें एक चिकनी युक्त मतलब चिकनेदार सतह होगी, पृष्ठ होगी। तो मतलब यहाँ पर हमारा एक पृष्ठ ले लिए जो कि हमारा चिकना है, और इस पर हम एक खींच लेते हैं अभिलंब। क्या खींच लेते हैं, अभिलंब। ध्यान देना, ये क्या खींच लिए, अभिलंब। इसका नाम हम दे देते हैं अभिलंब। क्या, अभिलंब, ठीक है, दिमाग में एकदम बैठा लेना।
ये हमारा जो पृष्ठ है ये हमारा अपारदर्शी है। सेम ऐसे ही हमारा इसमें होता है, ये हमारा एक सतह है, एक तल है, लेकिन ये हमारा पारदर्शी होगा। जब पारदर्शी होगा तो बात इधर की भी होगी, इधर भी होगी। इसमें पारदर्शी नहीं है, इसका मतलब इधर की बात नहीं होगी, क्योंकि इधर अब दिखाई नहीं देगा, इधर कुछ पार ही नहीं होगा, तो इसका मतलब इसमें बात चर्चा यहाँ पर नहीं होगी। तो हम इसको देखिए, ये चीज़ें क्या है, मैं एकदम थोड़ा एक्सप्लेन कर, एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। ये जो हो गया अभिलंब, बीचों बीच में हमारा अभिलंब, ठीक है। एक बात और यहाँ पर हम बताने वाले थे कि इस पर पृष्ठ पर कोई प्रकाश की किरण आएगी और यहाँ पर हमारे चिकने दार पृष्ठ जो है इस पर टकराएगी, और टकराने के बाद जब टकराएगी तो फिर से उसी इलाके में जाएगी जिस इलाके से आई हुई है, मतलब इधर से आई है और इधर ही जाएगी, उधर से आई उधर ही जाएगी। तो परावर्तन मतलब वह ऊपर परावर्तन, फिर से आवर्त वहीं पर हो, फिर, फिर से उसी पर जाए हो, ठीक है। उसका जो हमारा गमन हो सेम वही इलाके में भेट जाए। जैसे देखिए यहाँ पर हमारा कोई किरण आ रही है, ध्यान देना, ये कोई किरण आ रही है प्रकाश की, ऐसे आई यहाँ पर, ठीक है, ये प्रकाश की किरण आई और यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर ये टकराई और यहाँ से ऐसे फिर से वापस निकल गई, यहाँ से फिर से वापस निकल गई, ठीक है, बात समझ में आई। तो ये हमारी जो किरण आएगी, ये तो एक किरण होगी, किरण आएगी तो इसको हम किरण लिखेंगे, क्या लिखेंगे, किरण, ठीक है। और यही किरण इधर गई तो इसको भी हम किरण लिखते हैं, इसको भी किरण लिखते हैं। अब अंतर किसमें क्या होगा ये देखिए, ये हमारी आने वाली किरण हुई क्योंकि अभी आई, आ से आपतन किरण यानी आपतित किरण, क्या किरण, आपतित किरण, ध्यान में दिमाग बैठाना, आने वाली, आ से आने वाली किरण, आ से आपतित किरण। यहाँ पर बिंदु पर जहाँ टकराई, ये अभिलंब का बिंदु था तो ये हो गया आ, आपतित किरण आई आपतन बिंदु पर, किस पर, आपतन बिंदु पर, आपतन बिंदु पर, ठीक है। अब यहाँ से ये परावर्तित हो गई, मतलब लौट गई, तो ये परावर्तित किरण हो गई, कौन सी, परावर्तित किरण हो गई, ये परावर्तित किरण हो गई, ठीक है। एकदम आराम से समझिए, आने वाली किरण आपतित किरण पहुंची किस बिंदु पर, आपतन बिंदु पर, आपतन बिंदु से रिफ्लेक्शन उसका हुआ, उधर गई, परावर्तित किरण उसका नाम हो गया, किरण थी ही। अब यहाँ पर आपतित किरण के बीच में यहाँ पर एक कोण बनेगा और यहाँ परावर्तित किरण के बीच में एक कोण बनेगा, इसका नाम आपतित किरण के बीच में हमारा आपतन कोण, क्योंकि आपतित किरण के बीच में है, ये आपतन कोण हो गया, आई क्या आई, और यहाँ पर हमारा यहाँ पर हमारा परावर्तित किरण के बीच में है तो ये परावर्तन कोण, कौन सा कोण, परावर्तन कोण, ठीक है। बस फिगर आपको ऐसे ही बनाना, ऐसे हमें किरण आरेख दर्शाना है, दिमाग में बैठा के रखिएगा, ठीक है। ये हमारा पृष्ठ था, सतह थी। हमारी प्रकाश की किरण या कोई भी, अब इसका भी एक डिफिनेशन समझते हैं। जब प्रकाश की किरण, जब प्रकाश की किरण किसी चिकने युक्त या चिकनेदार सतह से पृष्ठ से टकराकर पुनः अपने उसी, पुनः उधर ही उसी मार्ग पर, मतलब उसी माध्यम में वापस लौट जाती है, तो यह घटना जो होती है प्रकाश का परावर्तन होती है, ठीक है, बात समझे। अब इसमें हमारे जो रूल है, मतलब आप इसका डिफिनेशन तो लिख लेंगे। जब प्रकाश की किरण किसी चिकने युक्त चिकनीदार सतह से टकराकर उसी माध्यम में वापस लौट जाती है तो यह क्रिया, यह घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाती है। इसका रूल होता है, इसका नियम होता है। क्या होता है? नियम। नियम हम इसके लिखते हैं परावर्तन के नियम। नियम नंबर एक क्या होता है? क्या? नियम नंबर एक, ठीक है। नियम नंबर एक देखते हैं यहाँ पर, जो ये आपतन कोण है और ये जो परावर्तन कोण है, देखिए ये आर होता है, आपतन कोण, आपतन कोण, आपतन कोण, ठीक है। आपतन कोण को हम देख रहे हैं आई, ये तथा या और परावर्तन कोण, क्या? परावर्तन कोण, परावर्तन कोण क्या हो रहे हैं? अब परावर्तन कोण क्या होते हैं? ये सदैव बराबर होते हैं। क्या होते हैं? सदैव बराबर होते हैं, सदैव बराबर होते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका पहला नियम। दूसरा नियम हम चलते हैं, second number rule. Second number rule देखिए, आप इसको दिख रहा होगा आपको सामने, आपतन कोण जितने कोण अभिलंब से जितने कोण पर वो इधर आया उतने ही कोण पर वो फिर से जाएगा। तो आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में सदैव बराबर होते हैं, ध्यान दीजिएगा इसको बात को। सेकंड पॉइंट पर हमारा क्या है, अब इसी पर हम चलते हैं। ये देखिए जो किरण आ रही है, कौन सी किरण है? आपतित किरण, ठीक है। इसको लिख देंगे आपतित किरण, आपतित किरण, आपतित किरण। फिर उसके बाद कौन सा किरण है? आपतित किरण हो गई, और ये फिर परावर्तित किरण, परा परावर्तित किरण, परावर्तित किरण, आपतित किरण और परावर्तित किरण, ठीक है। उसके बाद आपका ये अभिलंब, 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 तीन हो गए ना अभिलंब, ठीक है। तीनों एक ही तल पर होते हैं, तीनों एक ही तल पर होते हैं, ठीक है। इस तरीके से ये हो गया। देखिए आपतित किरण, फिर परावर्तित किरण और ये अभिलंब, तीनों एक ही तल पर है, तीनों एक ही तल पर होते हैं। ये दो रूल हो गए, दो नियम हो गए। बस हमें यही काम समझना है परावर्तन के नियम में। तो ये हो गया हमारा परावर्तन का नियम। ये क्या हो गया, ये हमारा हो गया परावर्तन, ठीक है। अब यहाँ पर हम चलते हैं अपवर्तन की तरफ। किस किस तरफ चलते हैं, अपवर्तन की तरफ। अपवर्तन में हमें एक सटीक, देखिए जितनी भी चीज़ें बताएंगे एकदम सटीक बताएंगे। अपवर्तन आपके दिमाग में बैठ जाएगा ये भी, बस आपको समझना है बातें एकदम अच्छी तरीके से। अपवर्तन में हमें कुछ चीज़ें समझना है। ये है आपका अपवर्तन से रिलेटेड कुछ चीज़। देखिए अपवर्तन में आपको यहाँ पर दो चीज़ें समझना है, ठीक है। यहाँ पर हमें समझना है कि अपवर्तन जो होगा एक माध्यम से दूसरे माध्यम में होगा। अपवर्तन में पारदर्शी मतलब होगा, पारदर्शी होगी तो पता है कि किरण जो है पार हो जाएगी, पारदर्शी होगी तो पार हो जाएगी, और पारदर्शी नहीं होगी तो पार नहीं होगी। तो पारदर्शी होगी तो पार होगी, तो इसका मतलब इसमें हमें जब पार होगी तो उधर हो सकता है एक माध्यम, इधर कोई दूसरा माध्यम, उधर कोई दूसरा माध्यम, हो सकता है सेम ही माध्यम हो, तो ये चीज़ें होंगी। तो माध्यम हमें इसमें दो या तीन माध्यम होंगे, अधिकतर दो ही माध्यम से हमें अपवर्तन पढ़ना है, बाकी तीन माध्यम वो अलग चीज़ें होती हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहला हम समझते हैं यहाँ पर हम क्या, सघन से विरल, ठीक है, इधर हम विरल से सघन, ठीक है, दिमाग में एकदम बैठा के रखना, ठीक है। और दोनों मुँह में यहाँ पर बना देते हैं अभिलंब, ठीक है। ये क्या हो गए, अभिलंब, ये क्या हो गया, अभिलंब, ठीक है, क्या हो गया, अभिलंब, ओके। अभिलंब आप समझ गए ना, ये दो है, मतलब ये भी अभिलंब है, ये भी अभिलंब है, मैंने एक में ही बना के लिख दिया हूँ, ठीक है। ये पारदर्शी माध्यम होगा। प्रकाश की किरण अब इसमें हमें गुजारेंगे, इसमें हम किरण गुजारते हैं। देखिए यहाँ से किरण गुजारते हैं ऐसे, ये किरण गुजर गई, यहाँ से भी किरण गुजर गई, किरण ऐसे आ रही है, ऐसे आ रही है, तो किरण है, पता है आपको ये क्या है, किरण है। तो किरण है तो पता है कौन सी किरण होगी, आपतित किरण होगी, आ रही है तो आपतित किरण होगी। ये भी किरण है, ये भी किरण है, ये भी आ रही है तो इसका मतलब आपतित किरण होगी, आपतित किरण होगी, ठीक है।
अब यहाँ पर जब अपवर्तन होगा तो अपवर्तित किरण होगी, परावर्तन होगा तो परावर्तित किरण होगी, बस यही काम है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको समझना है अच्छी तरीके से। अगर आप समझ जाएंगे तो बातें आपको कभी परेशान नहीं करने वाली हैं और पक्का है कि आप समझ भी जाएंगे, कोई दिक्कत भी नहीं होगी शायद, ठीक है। देखिए ये चीज़ें हो गई। अब इसको हमें समझना है तो कैसे हम समझेंगे कि इसको हम बहुत ही दिमाग में बैठ जाए हमारे, कुछ ऐसे हमें इसको समझना है। तो कुछ ऐसे समझने के लिए हमें क्या करना है कि हम यहाँ पर जो देख रहे हैं माध्यम जो है, माध्यम को हम अपनी भाषा में समझते हैं, दिमाग समझ आप बैठाइए। हम सघन को समझ लेते हैं, दिमाग में सघन को समझ लेते हैं कि वो क्या है, दबाव, लोड, क्या है, लोड माध्यम है। अपने दिमाग में बैठाना है, देखिए दिमाग में बैठाइएगा, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ थोड़ा सा समझने के लिए। <clears throat> यहाँ पर सघन और यहाँ पर विरल, ये लिख दे रहा हूँ। सघन का मतलब मैं लिख देता हूँ लोड और विरल का मतलब मैं लिख देता हूँ फ्री, ठीक है। दिमाग लगाइएगा, ये ऐसा कुछ भी नहीं है, बस दिमाग में बैठाना। सघन जहाँ पर है इसका मतलब लोड है और विरल जहाँ है इसका मतलब फ्री है। दिमाग में बैठा लिए ना। तो देखिए विरल में हमारा वायु हम रख सकते हैं, क्या रख सकते हैं, वायु रख सकते हैं। अभी इसको समझिए, लोड, लोड क्या होता है, फ्री हम समझ रहे हैं, फ्री है इसका मतलब कोई दिक्कत नहीं है हमें, हम जहाँ दौड़ना चाहे दौड़ सकते हैं, जहाँ चलना चाहे वहाँ चल सकते हैं, जहाँ उठना चाहे उठ सकते हैं, बैठ सकते हैं, फ्री हैं मतलब विरल में है। लेकिन अगर सघन हो गया मतलब मेरे ऊपर दबाव है, लोड है, लोड है इसका मतलब मैं अगर मैं तेज़ चल सकता था मैं तेज़ नहीं चल पाऊँगा, मैं उठना चाहता था पर मैं उठ नहीं पाऊँगा। कुछ इस तरीके से लोड को हम आप अपने दिमाग में बैठाएंगे। देखिए आप समझ रहे हैं, यहाँ जो हमारा ऊपर माध्यम है सघन है, इसका मतलब इस पर लोड है, क्या है, लोड है, ठीक है, क्या है, लोड है। अब जब लोड है तो ये किस माध्यम में पहुंचेगा, विरल में, और विरल में जैसे ही पहुंचेगा ये फ्री हो जाएगा। मतलब ये अगर दौड़ने की कोशिश कर रहा था तो यहाँ जहाँ तक लोड था वहाँ तक दौड़ नहीं पाया, लेकिन अगर जैसे ही विरल में पहुंचेगा वो लोड खत्म हो जाएगा और वो फ्री हो जाएगा, तो बहुत तेज़ी से भागेगा। क्या भागेगा, तेज़ी से भागेगा। और जैसे ही वो तेज़ी से भागेगा ना, कुछ इस तरीके से भागेगा। उसको इस तरीके से आना चाहिए था, उसकी क्रिया ऐसे होनी चाहिए थी, ऐसे न, पर ऐसे न हो करके वो कैसे हो जाएगी, ऐसे हो जाएगी, ठीक है, ऐसे हो जाएगी। अभी एकदम दिमाग में घुस जाएगा, ठीक है।
पता चला ना, इसमें लोड था, बेचारा वहां से धीरे धीरे चल रहा था, अगर उसी स्थिति में आता तो ऐसे आता, लेकिन यहाँ विरल में पहुंचे मतलब फिर ही सारा दबाव खत्म, और तुरंत कहा जाने दो, खूब तेजी से भागा और स्पीड में भर दिया इसको, ये हो गया। इसमें देखते हैं ये हमारा विरल माध्यम मतलब फ्री है, ये बहुत तेज़ी से आ रहा है, लेकिन यहाँ पर पहुँचने पर सघन मतलब लोड हो गया, और जब लोड हो गया इस बेचारे को तेज़ी से जाना चाहिए, इधर जाना चाहिए, इधर ऐसे, इधर ना जा कर के ये बेचारा इधर आ गया, इधर ये किरण हमारी इधर आ गई, दिमाग बैठा, ठीक है, ये बैठ गया। अब यहाँ पर जो हमारा कोण अभिलंब के बीच में ये बना था और यहाँ पर जो बना था ए आई और ये आर, इसमें हमारा यहाँ पर जो बना ये आई और ये हमारा आर, ठीक है। कोण के रूप में अगर हम समझते हैं तो सेम वैसे ही जैसे उसमें समझ रहे थे कि हमारा ये आपतन कोण, कौन सा कोण, आपतन कोण, ठीक है, और ये हमारा अपवर्तन कोण, अपवर्तन हुआ है ना, अपवर्तन कोण, ठीक, और ये हमारा आपतन कोण, अपवर्तन कोण, ठीक है, ये हो गया अपवर्तन कोण। और ये जो किरण है आपतित किरण थी, अगर इधर इसका नाम दे तो हम कौन सी किरण हो जाएगी, अपवर्तित किरण, क्योंकि अपवर्तन हुआ है। बस उसी के नाम से हमें बदलना है, जैसे हमारी क्रियाएं हो रही हैं उसी के नाम से हमारा हो गया, ठीक। ये चीज़ें हो गई ना, ठीक है। दो स्टेप हमारे थे, एक फर्स्ट स्टेप यहाँ पर था, दूसरा सेकंड स्टेप यहाँ पर था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम नियम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, नियम लिखेंगे, ठीक है। पहला रूप, दूस, दूसरा नियम, दो नियम इसमें भी हमारा होगा, ठीक है। ये बातें समझ लेना। देखिए अब इसको हम एज ए डिफिनेशन जैसे लिखते हैं, जैसे आपकी बुक में लिखा रहता है, उसको हम पहले अपवर्तन की परिभाषा पढ़ाएंगे, फिर उसके बाद एक एक पहले क्या, फिर उसके बाद दूसरे का। देखिए अपवर्तन, अपवर्तन जब प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, तो यह घटना प्रकाश का अपवर्तन कहलाती है, यह घटना प्रकाश का अपवर्तन कहलाती है, ठीक है। ये बात आप समझ गए होंगे, ठीक है। मतलब कि आप समझ रहे हैं कि जब प्रकाश की किरण किसी एक समांगी माध्यम से किसी दूसरे समांगी माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, तो अब घटना प्रकाश का परावर्तन, ओ सॉरी अपवर्तन कहलाती है। मतलब समझ गए, जब प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से किसी दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने मार्ग से, अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, विचलित हो जाती है, इसको ऐसे आना चाहिए, यहाँ हो गई, इसको यहाँ आना चाहिए, यहाँ हो गई, तो वह प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। अपवर्तन समझ गए। अपवर्तन का पहला रूल देखिए, जब प्रकाश की किरण किसी सघन माध्यम से किसी विरल माध्यम में, मतलब लोड से फ्री में जाएगी तो वो स्पीड में जाएगी। मतलब जब किसी प्रकार, जब कोई प्रकाश की किरण किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है, वह अभिलंब से दूर हट जाती है। और जब प्रकाश की किरण किसी विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अभिलंब की तरफ झुक जाती है, अभिलंब की तरफ झुक जाती है। मतलब जब लोड बनेगा तो वो झुक जाएगा, जब लोड बनेगा तो झुक जाएगा। मतलब लोड कब बनेगा, जब सघन में पहुंचेगी तो, मतलब विरल से चली थी सघन में पहुंचेगा तो लोड बनेगा, लोड बनेगा तो झुक जाएगा। इसका मतलब जब प्रकाश की किरण जब किसी एक माध्यम से, मतलब जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो अभिलंब की तरफ झुक जाती है, और जब यही क्रिया सघन माध्यम से विरल माध्यम में पहुंचती है तो वह स्पीड में हो जाती है, मतलब वह दूर हट जाती है, अभिलंब से थोड़ा दूर हट जाती है। ये दोनों रूल आपको यहाँ पर, यहाँ पर लिखने के बाद ये फिगर बनाएंगे। अब इसके बाद जो इसका नियम है, नियम में आप देख रहे हैं जो आपतित किरण है, आपतित किरण को हम आई बोल रहे, सॉरी आपतन कोण को हम आई बोल रहे हैं और अपवर्तन कोण को आर बोल रहे हैं। तो इसको हम क्या करते हैं, इसको हम स्नेल का एक नियम भी कहते हैं कि आपका जो यहाँ पर आपतन कोण है वो साइन और अपवर्तन कोण साइन एक निश्चित अनुपात होता है। Sine I upon sine R, ये क्या होता है, एक नियतांक होता है, एक नियतांक होता है, अनुपात में होता है, ठीक है। ये हो गया, ठीक है। अभी ये चीज़ समझ गए। अब आई आपतन कोण हो गया और अपवर्तन कोण हो गया, ठीक है। मतलब यहाँ पर समझ सकते हैं कि म्यू वन और टू में होता है। दूसरा रूल यह कहता है, दूसरे रूल में यही सेम चीज़ें हैं कि आपतित किरण और परावर्तित किरण जहाँ पर है, इसी जगह हमारा क्या हो, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आपका आपतित किरण, क्या आपतित किरण, आपतित किरण के बाद आपका दूसरा क्या होगा, यहाँ पर आपतित किरण हो गया, उसके बाद आपका अपवर्तित किरण, उसमें परावर्तित था, इसमें अपवर्तित किरण होगा, क्या होगा, अपवर्तित किरण, ठीक है, अपवर्तित किरण। और क्या है, अभिलंब, क्या है, अभिलंब, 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 तीनों एक ही तल पर होते हैं, तीनों एक ही तल पर होते हैं, मतलब सेम रूल वैसे भी है इसमें भी, बस आपको समझने वाली बात है। तो यहाँ पर आपको देखिए अपवर्तन और परावर्तन हमने थोड़ा इजी तरीके से बताना चाहा, एक बार मैं रिपीट करता हूँ, रिवीजन करता हूँ। प्रकाश का परावर्तन, जब प्रकाश की किरण किसी चिकने पृष्ठ से टकराकर पुनः उसी माध्यम में वापस लौट जाती है तो यह घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाती है। परावर्तन की क्रिया में आपका दो रूल होते हैं, दोनों नियम आपका क्या होता है। पहला नियम ये है कि आपका आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों बराबर होते हैं, और दूसरा यह है कि आपतन आपतित किरण, फिर आपका परावर्त, आपतित किरण, फिर परावर्तित किरण, आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल पर होते हैं। सेम ऐसे ये भी है, जब प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, यह घटना अपवर्तन कहलाती है। पहली कंडीशन में जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है, यानी जब प्रकाश की किरण विरल सघन माध्यम से विरल में माध्यम में प्रवेश करती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है, और अगर विरल से सघन में प्रवेश करती है तो अभिलंब की तरफ झुक जाती है। ये हो गया आपका इसका रूल जो होता है वो होता है कि आपका इसके आप आपतन कोण यानी ज्या साइन और अपवर्तन कोण यानी ज्या साइन आर, साइन आई और साइन आर अनुपात में होते हैं, यानी नियतांक होता है जो कि आपको लिखा हुआ है। और दूसरा रूल होता है कि आपतित किरण जो होती है और अपवर्तित किरण जो होती है और अभिलंब तीनों एक ही तल पर होते हैं। सेम दोनों ये पूरा पूरा जो हमारा ये परिभाषा सहित हमने बताया। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना और हमारे चैनल पर जुड़ जाना। हम ऐसे ऐसे आपको टेंथ लेवल की और ट्वेल्थ लेवल की जो भी होगी विज्ञान की हम एकदम छोटी से छोटी चीज़ें बारीकी समझाएंगे, जो चीज़ें आपको समझ में आ जाए। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए और हमारे सेकंड चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आप सर्च कर सकते हैं। ठीक है, मास्टर मोबाइल टेक चैनल, तो उसको सर्च कर लेना। ये हमारा एकदम पूरा लास्ट तक था। ओके, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अब जो लिखना होगा उसको मैंने भाषण में दे दिया, स्पीच में बोल दिया, उसको मैंने बोल दिया लेक्चर में, तो आप समझ सकते हैं, उसको आप लिखेंगे, बाकी ये आपको किरण आरेख समझाएंगे। तो ये था आपका पूरा क्लास, मिलेंगे अगली वीडियो में, चलते हैं। और पूरा क्लास जिस पर वीडियो चाहिए कमेंट कर देना, उस पर हम वीडियो यहाँ पर लाएंगे। ओके, चलते हैं, जय हिंद।